हाई दोस्तों आप देख रहे हैं गुरुजीत व्लोग्स और आज हम बात करने वाले हैं टॉप फाइब बाइक अंडर 80,000 रुपीज दोस्तों अगर आप प्लान कर रहे हैं बजट बाइक का जो अच्छी माइलेज भी देती हो आपके डेली राइडिंग के लिए अच्छी ह और किसी को गिफ्ट देने वे भी आपको चीप एंड बैस पड़ जाए जो कि आपको अच्छा प्रफॉर्मिस भी दे दे सिटी राइड पे तो दोस्तों ये वीडियो होने वाली है आपनों गुगले बहुत जाना इंफिर्मेडिव बिकॉज एक ओनर एक बायर पॉइंट जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब जरू कर लिजिए नोटिफिकेशन बेल जल्दी से ताकि ऐसी वीडियो आपके लिए में टाम बना सबूँ दोस्तों नुबर 5 पे है हॉंड़ा साइ ड्रम बेक डिस ब्रेक के 68 थाउंड से लेके 73 थाउंड के आपको मिल जाता है की फीचर्स अगर इसमें हाइलाइट करूं मैं इस मॉडल के तो दोस्तों पारफुल 125 चC इंजिन मिल जाता है दोस्तों सालेंट स्टार्ट ACG मिल जाता है आपको इसमें इलेक्रिक स्टार्ट मिल रहा है HAT BS6 इंजिन मिल रहे है 5-step adjustable rear shock absorber मिल रहे है दोस्तों इसमें प्रोस की बात करें जो कि इंपॉर्टन है बाहर करते हैं आपको इसी ध्यान देने चाहिए तो दोस्तों दोस्तों सब्सक्राइब हो चुका है इसका हाइवे प्रफॉर्मेंस जो है उतना ज्यादा अच्छा निए बाकिस सिटी के लिए यह वरल बहुत अच्छा है और बहुत सारे राइडर्स जो है डेली यूज के लिए इसको यूज करते हैं दोस्तों नबर फोर पे है बजाज मिल जाती है और टॉप स्पीड जो हैंडल किलोमेटर पर आवर के असपाज भी मिल जाते है आपको फाइड स्पीड गेर मिल जाते हैं और दोस्तों आपको सीब्स ब्रेकिंग मिल जाती है इसमें टैंक जो है 11.5 लिटर का है वेट इस सेगमें में तोड़ा है 140 kg के को और दोस्तों क्लिप ऑन हैंडल बार मिल जाता है और सैमी डिजिटल आपको इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी मिल रहा है दोस्तों यह तो कि प्रोज एंड कॉंस के अगर बात करें तो थोड़ा सा बाइक को हैवी के कहा जा रहा है यंग्स्टर के हिसाब से अधर्वाइस यह मॉडल में और कोई भी कॉंस नहीं है यंग्स्टर को इसलिए इसका लुक डिजाइन बहुत यह पसंदा रहा है दोस्तों नमबर थ्री पर है हीरो की ग्लैमर एफाई मॉडल दोस्तों यह मॉडल जो है बहुत पहले सेल हो रहा है इसका यूजर भी बहुत ही अच्छा है प आपको 95 किलो मेटर पर आवर की इसकी स्पीड जो है वो टच कर लेता है राम से एफाई फ्यूल इंजेक्टर आपको इसमें मिल जाता है आपको अनलोग डिजिटल इंस्ट्रूमिल क्लस्टर मिल जाता है अलाविल ट्यूबलेस टायर मिल जाता है टायर की जो व्रेत है वह अच्छी दी जा रही है इस सेगमेंट के साफ से सैल्फ स्राट मिल रहा है आपको यह तो हो गए प्रोस की बाद दोस्तों क्स कि अगर बात की जाएं तो इसका जो हैड़ाइट ए उसका प्रॉपर फोकस नहीं है ऐसा यूजर रिवीउ है इसके अ स्प्लीट स्रीट मॉडल दोस्तों ये राइडर्स को भी बहुत आपसना रहा है जब से ये लॉंच हुआ है ना सबसे इसका सेल भी बहुत आ अच्छा है इसका जो प्राइसिंग आ रहा है वह सब्सक्राइब दोस्तों की फीचर से अगर हैलेट करूं तो पच्पन केम पील क कि आसपास में आपको आवरेज दे देती है और दोस्तों 100 किलमेटर पर आवर की स्पीड जो है वह टच कर लेती है 5 स्पीड गेर मिल जाता है CBS ब्रेकिंग मिल रहा है 1125 लिटर्स का आपको इसमें फील टाइंग मिल जाता है 142 केजी की ये बाइक है दोस्तों और दोस्तों पावरफुल 110.6C इंजिन डीटी ऐसे इंजिन मिल जाता है और आपको अलाविल टूबलेस टायर्स अनलोग डिजल कंसोल मिल जाता है इसमें थोड़ा सा पॉबलम जो देखा जा रहा है वो सर्विस साइड में फिंगर पॉइंटिंग जाता है दोस्तों नमबर बन को टोली डिजर्व करता है हॉनटा शाइं का SP model दोस्तों ये मॉडल जो है अंडर 80,000 बेस्ट औप्शन कहा जाता है इसका ग्राफिक लुक डिजाइन जो है वो राइडर्स को बहुत पसंदा रहा है दोस्तों इसमें आपको दो वेरिंट मिल जाते हैं ड्रम और डिस्स दोस्तों 74,000 तो 78,000 के एक्षवरों प्राइज में आपको यह मॉडन मिल जाता है इसकी जो मायलेज है 64 kmpl के आता मिल जाती है 95 की स्पीड तक यह टच कर लेता है और 5 स्पीड गेर मिल जाता है CBS ब्रेकिंग मिल रही है 11 लीटर का आपको fuel tank capacity मिल रहा है 118 kg की यह bike है दोस्तों अगर key features थोड़ा सा highlight करें तो muscular tank layout मिल जाता है LED tail lamp और आपको head lamp भी मिल रहा है दोस्तों sporty allowables मिल रहे है tubeless tire मिल रहा है fully digital instrument cluster मिल रहा है दोस्तों engine self start मिल रहा है CBS braking मिल रही है और दोस्तों इसमें silent engine silent start जो है ACG के through वो भी मिल रहा है तो यह सारे features के साथ में दोस्तों आपको six year warranty भी दिया जा रहा है इसका reliable engine जो है Honda का वो riders को बहुत जा पसंदाब है इसकी build quality भी बहुत ज़्यादा अच्छी है compared to other जो इसके Honda के model थे जो जो shine के model थे इसकी जो build quality है थोड़ा सी अच्छी भी लग रही है otherwise यह model top को totally deserve कर रहा है दोस्तों I hope दोस्तों आपको top 5 list जो under 80,000 है यह पसंद आई होगी है दोस्तों क्या है आपका suggestion आपको क्या लगता है वो जरू मुझे comment section बताएगा दोस्तों मैं एक चीची जरू के लिए क्लेकर चाहूंगा कि दोस्तों वैसे सो maximum bikes जो होती है वो अच्छी ही होती है बट हाँ हर कोई top नहीं कर सकता दोस्तों हर किसी को top में हम नहीं set कर सकते top पे होने के लिए कुछ key features होने चाहिए तो दोस्तों यह सारी features जो है इन 5 models मुझे लग रहे थे यह मेरे इसाब से यह top 5 जो models है वो एक riders की needs है वो fulfill करते हैं pocket friendly भी होते हैं performance भी अच्छा देते हैं और दोस्तों low maintenance भी होते हैं तो दोस्तों मैं यहाँ video के end करना हूँ अगर आपका कोई doubt and query है या suggestion है तो comment section का भरपूर उपयोग करिए ख्याल रखे ध्यान रखे और देखते रही गुरुची व्लॉग ऐसी बहुत सारे informative वीडियो आपके लिए आती रहेंगी बाई